कौत बूलेटिन्टीण राहूल्गा सानस्थपदव रद्ध आक्षनमोर्ड रे कंग्रेस आमें कीछी समय पुर्बर्वलु सुनुतिले कंग्रेस रडिस्थर नेतांको प्रतिक्रिया एहाएको सरजन्त्र ये भरी किछी अभिजोग करी आसु चन्तिए बंग्राहूल का सान कॉंग्रेस नेता ज्यों भली बयान बाजी करू चांती से थिरू ए आभी मुख्य स्पोस्ट्र हेऊँछी। कॉंग्रेस नेता ज्यों भली मुख्य स्पोस्ट्र हेऊँछी। कॉंग्रेस नेता ज्यों भली मुख्य स्पोस्ट्र हेऊँछी। देश की आदर्णिय प्रधान मंत्री जी को जाती बाचक सब्द लेके गाली देना, अपसब्द कहना, अशोजयन्य विवहार करना, इसी आरोप पे जब कोई पिछले बर्ग की भाई की मन में इसकी कारण प्रतिर्किया हुई, उन्होंने अपने अधिकार को जाहिर करते हुए नयाय पालिका की दरवजा खट खटाया, भारत की आईपीशी की तहत सरंक्षन मांगा कि भारत आजाद हो चुका है, समंत बादियों के हाथ में नहीं है, प्रजातंत्र है, इसमें किशी को भी गाली गुलज करने का अधिकार नहीं है, जाती बाचक सब्द लेके अपसब्द विवार करने का अधिकार नहीं है, कोई भी हो, केस साथ 2018 से अभी तक चली रहा था, पक्षय विपक्षय अपने विश्य रख रहे थे, ना उसमें सरकार या ना भारतिय जमता पार्टी की कोई संस्लिस्ट था, इन्वाल्मेंट था, नियाय पालिका ने बीते कल समाज में तनाव विभेद की आरोप में कॉंगरेस पार्टी की संसत को दो साल की सजा सुनाई, इसमें OBC समाज, जो आज चटान की तरह प्रधान मंतिरी नरेंदर मोदी जी की नेतुरूतों के साथ, देश की SCST बंचित वर्ग जो प्रधान मंतिरी नरेंदर मोदी जी के साथ खड़े हुए हैं, जो स्टेट्मेंट के माध्यम से केवल एक बार नहीं, अनेक बार उनकी माता जी ने मोद की सौदागर कहा था, जहर की खेती उनी लोगों की मुह से आई थी, बिविन्न समय में अपसब्द विवार करके एक समाज को भारत की एक महत्वपुर्ण भले ही समाजिक दिरिश्टिशे उनकी मर्यादा आजादी की 75 साल में उतना ना बन पाएं, लेकिन प्रजाद तंत्र में यही अधिकार दिया था, बहुमत ही महत्व रखता है, ऐसे समाज से प्रधान मंत्री आते हैं, इसलिए उस समाज को, जाती को, गरीवी को, ताश्यल्य करना, नीचा दिखाना, यह सब सिरीज अव स्टेट्मेंट की प्रमान है, और नयाय पालिका ने उस मानशिक्ता के खिलाप जज्मिंट दिया, फैसरा सुनाया, इसमें समाज को रहात हुई, सकुन मिली, मित्रे सब को मालूम है, भारत की जनप्रतिनिधी कानून, 1951 की तहद, किशी भी सदश्य को अगर सजा होती है, तब उसकी सदश्यता चली जाती है, कि भारत में पहली बार नहीं हुई है, कई विदान सबाओं में और इसलोक सबाओं में भी, कई मान्यावरों की सदश्यता गई है, और इनकी पार्टी के पूर्व सदश्य अभी भी राजे सबाओं में सदश्य रहे, के सदश्य हैं और रदेश की बरिष्ट लॉयर कपिल सिबल जीने काली कहा था, जज्मिट के साथ सदश्यता जनत तय है, ये बहाना दिखाए जाता कि तीस दिन की समय था, ऐसा नहीं था, कानून कहती है, सदश्यता आरोब सिद्ध होने के साथ सदश्य दंडविधान होने के साथ सद चली जाएगी, और मैं आपको एक बहुत पुरानी बात नहीं, लेकिन समय के से कुरूर होता है, समय के से निष्टूर होता है, आपको याद दिलाना चाहूँगा, 2013 में जो सभजादे आज और उनके लिए उनकी चाटुकार छाती पीट रहे हैं, हाय तोबा कर रहे हैं, 2013 की प्रेस कलब की उस प्रेस कॉन्टरेंस को में याद दिलाना चाहूँगा, प्रदान मंतरी मौनमोन शिंग जी होते थे, उनी की सरकार होती थी, उनी की घर में ही रिमोट होता था, उनी की फैसला था इस कानून को संचोधन करने के लिए, कि सजा होने के उपरांत कब सदिस्टा जाएगी, उनकी सरकार एक ओडिनन्स लाया था, उस ओडिनन्स की मेरिट पे हमारा कुछ कहना नहीं है, लेकिन उस ओडिनन्स को नॉनसेंस कहके फाड़ने वाले, आज जब उसी कानून के चपेट में आए, आज उनको कश्ट हो रहा है, और मेरे मन में तो कभी-कभी एक संदे होती है, क्या वो सच में उनकी पार्टी, उनकी सदस्चता को लेके चिंदित था क्या, उनकी पार्टी में बहुत बड़े-बड़े ओकिल हैं, देश की नामी-दामी पोकिल उनकी पार्टी के बरिष्ट सदस्चे हैं, जब एक सदस्चे ने कही दिया तकाल, सजाई गोशना होते ही सदस्चता जाएगी, आप कुछ दिन पहले आप लोगों की माध्यम से देश देखा है, पवन खेरा जी की वारिंट के चंद गंटों में बाद, एक-दो गंटे के बाद, वो कोट की दरवजा खट-खटा है, कोट से रिलिफ लेके गए, उनको कोन मना किया था पिछले 24 गंटे में कोट जाने के लिए, तीस दिन उनको महलक नहीं था, तीस दिन के अंदर अपिल कर सकते हो, जाने हो, आपना कानून जाने, आपना अखिलों को परामर्स करे हो, जो करने करे, मैं एक विशे आज यहां गंभीर विशे उठाना चाहता हूं, आप तो एक habitual अफिंडर हो ही, पहले से भी इससे घटना हुई है, विशे लोग कॉंगरेस पार्टी चाहती है, और विशेश करके उनकी प्रमुक परिवार चाहती है, उनके लिए एक अलग IPC बने, उस IPC की तहद, उनके ओपर कोई सजा ना हो, उनके लिए कानून अलग हो, उनके लिए नयापली का अलग हो, लेकिन उनको याद नहीं आ रहा है, भारत पिछले 75 साल से प्रजात तंत्र की रास्ता अपना चुका है, हम आजादी का अमूर्त मोहश्व मना रहे हैं, प्रजात अंत्र की इस इंस्टिश्विशन में कानून सभी के लिए एक प्रकार होते हैं, आप पिछले समाज को गाली करोगे, अपसब्द लगाओगे, बंचित वर्गों को आप नीचा दिखोगे, कानून आपके लिए अलग चाहोगे, यह सेंस अप एंटाइटिलमेंट है, सामन्त अबादी मनस्तिती की यह प्रतिफलन है, फिवडल माइंड सेट की रिफ्लेक्शन है, हम समुह से अलग है, क्यों? हम एक खांदान से आते हैं, हम एक परिवार से आते हैं, हम कानून से उपर है, यह से पहली बार नहीं हुआ है, घर मिलने की समय में, सुरक्षा की बारे में, एरपोर्ट में अलग जाने की बारे में, एक संस अप एंटाइटिल में, जो आज कानून को भी यह उपर मानते हैं, मित्रो इसको भारतिया जनता पाटी, कठोर से कठोर सब्द में निंदा करती है, बाकि कुछ भीशे मेरे मित्रो आप उसे जुड़ेंगे, नमस्कार मित्रो, आला की आदने द्रमेंदर जी ने बहुत विस्तार में सारी बात रखी है, मैं तो इतना ही कहूँगा, भगवान के घर में देर से ही अंधेर नहीं, राहुल जी कहते थे दुरभाग्य से सांसद हूँ, अनफॉचनेटली आम एनमपी, सो उनको जो एक दुरभाग्य लगता था, जुससे भी मुक्ती मिल गई है, उनके साथ-साथ वायनाड के लोगों को भी इससे छुटकारा मिल पाया, इतने लंबे समय से जो लोगसबा के सदस्य हों, ना कभी अब अन्दे घुतिले बीजेपी पक्ष्यरू शामबादी को सम्विलोंडरो आयोजन करा जाई थिला, लगातार भावरे कॉंग्रेस नता जमीटी टार्गेट करी आसु थिले, जहा किछी होई ची नियाई को व्यवस्था अनुसारे होई ची एबंग आईन अनुसारे होई ची, कारण राहूल गांधी जो भली भावरे अपसब्द व्यवाहर करी थिले, यहाएक निर्दिष्ट जातिकु एबंग समाज उपरे उटे विद्योस भावरा सुष्टी करी थिला, एबंग ताकु आधार करी जेते मेले कोट्रे जने व्यक्ति पहुँची थिले, एबंग सही मामलारो विचार करी एई दोंडा देश होई ची, एबंग जेते मेले दोंडा देश होई आमरो संबीधानिको व्यभस्था अनुसारे जने सांसोद बा जने जन प्रतिलिधिंको उपरे जेते मेले कोट्र दोंडा देश दियोंती सांगे सांगे तांकरो सदस्योता रद्द होई जाए एई आएको चिराचरी तो प्रक्रिया तेनु बर्तमान समोरे कॉंग्रेस अन्यो कथा चिन्ता करीबा कथा एबंग अन्यो उपरे आरोब्बा प्रतियारोप न करीबा ठीक ए कथा कोई छंती धर्बेंद्र प्रधान एबंग समस्तन को बर्तमान नजर रहीची कॉंग्रेस रा अभी मुख्या आगोकु कौन हैब कारोनाओ किछी समोर परे कॉंग्रेस अन्यो जरूरी काली नो बईठक नाज